कोई रात को आ रहा है और गोबी चुरा के ले जा रहा है तो चले थोड़ा बहुत गोबियां बच रखी है तो इनको हटा देते हैं पूर आज कट्टे ले के आ रहे हैं और कट्टे भरके जा रहे हैं इसे तो नुक्सान हमारे ही हुआ ना देखे जी इतने चोड़ चोड़े तो चले जी सुबा की साड़े नौ बच चुकी है और मौसम भी प्यारा हसीन हो रहा है और बाकी शूरी देव भी नजर आ रहे हैं तो इसी के साथ आज के ब्लॉक की सुरवात भी कल लेता हूँ तो हेलो दोस्तों क्या हाल चाल है मैं ब्लॉक की सुरवात महीं माजी जाने लगे घास के लिए ताही जी वे आ रहे हैं यहां पर चलो ठीक ठीक है जल जाना है और मदुली और बिंदो को अंदर बांद दिया गया क्योंकि धूप बहुत जादा लग रही है और आज मैं बहुत लेट मोठा एक्चुली क्या हुआ कि मैंने तीन बज तक एडिटिंग की तो आनी तभी सुबे चलेगी कॉलेज तो अब उसको तो बादी में मिलूँगा तो भाई साब गरी में तो बड़ी खतरनाक लगरी भाई आ गया है ओहौ शुरेदेव नमस्कार ठीक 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 कोई भाद में तो अभी ताई जी आ रहे थे तो अचुली उनके घर से भी मैं आटा लेकी गया था तो वहां से जो पूरियां से हम को बन के आई ताई जी किसी और गाउं में चलेगी थी कल फिर वो अपने घर में थैली थानी थाए अभी आए अपनी पूरी को लेने तायी जी ने कहा कि तुम खा लेते बस तो हम ने कहा कि अगर परसाद है इसको हम नहीं खा सकते हैं अगर परसाद नही.' लेकिन यह आपी के लिए यह भगवान ने आपके लिए भोग भेज राखा है बागी बहुत गर्मी लग रहे हैं अगर सच बता हूं और बाकी अखरोड के पेड़ पी एक भी अखरोड नहीं रखा है बंदर ने क्या हुआ कि कल अनिता कॉलेज थी और मैं सीरी गाव में चले गया था तो मा घास के लिए गई थी और सेरो को किसी ने खोल गया था क्योंकि उस चिला रहा होगा और उसके बाद बंदर आए रोनिया तमास कर देए और पूर्रे अखरोड खतम कर लिए तो कोल में लाकर बात है कि पहाड़ों में हम जितनी मिहनत करते हैं तो उसका हमें दस परसंट भी नहीं प्राप्त हो पाता है क्योंकि या तो बंदा नुक्सान कर देते हैं या तो चोर नुक्सान कर देते हैं और या तो मौसम भी कभी कभी नुक्सान कर देता है तो उसमे पूरी इनको कीड़ा खा रहा है, वो कीड़ा दिखाई नहीं देता है, लेकिन वो इनको धीरे धीरे खाता रहता है, पूरी पतियों को खतम कर देता है, और पिछली वीडियो में कमेंट आहे था कि आपके घर के सामने जो आपके गाउं में मंदिर बन रहा है, वो कौन से दे तो लगवाग डेड़ बच्चों की और बच्चों की भी छुटी हो गई है तो अनीता भी जल्दी आने वाली अब चलिए जे माजी भी आ गई है भई आज दिन में आगए मा बदा है आज टाइम पर आगया अब तो चलो अच्छे बात है आज मा भी टाइम पर आ गई मा को पानी पिलाते हैं क्योंकि बहुत प्यास लग गए होगी न तो देखे जी मा पानी ने पीरी मा बोल रही पहले बल मदुली और बिंदू को मैं गास दे दे दो तब यूंग विल पानी तो मेरी मा ने पूरा जीवन मदुली और बिंदू के लिए समरपन कर रखा है तो खाना बनानी की तैयारी शुरू करते हैं तो आज मा बोल रही है कि दाल वलो और सब्जी खाखा के बन थोड़ा मन बर गया तो आज ऐसा करते हैं हरी सब्जी बनाते हैं यूंकि डेली डाल हो रही है कभी आलू हो रहे है तो कंटिनियों खा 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 गे थोड़ा मन अजीव से हो गया है हमने अपने सगोडे में जो राइ बो रख़ी है तो उसको निकालते है। और साथ में मिडिच्भी बो रही मा ने और माज़ी निकाल दया मारचा और क्या होता राई के साथ अगर मार्चा मिक्स करें न तो काफी स्वाद आता है वई तो सब्जी लाने के लिए हमने ये डस्ट मिन ला रखा है और इसमें कठा करके डालेंगे और उसके बाए इनको दोलेंगे फिर इसको काटेंगे और ये मिर्ची भी हो रखी है तो इस वाले हेड़ में हमने काफी ज़्यादा सब्जी बो रखी है और ये देखो करेले भी होने वाले हैं और मिर्ची तो लगवग हो गई है राई भी बो रखी है और मार्चा भी और यहां काकड़ी उसकी बेल भी लंबी हो गई तो यानि कि कुछ दिन अबाद काकड़ी भी लगना सुरू हो जाएगी और यहां देखो टमाटर भी बो रखे हैं बस यह है कि हमें थोड़ा देख के चलना पड़ेगा क्योंकि ऐसे जगाओं में साफ का खत्रा होता है लेजी फाइनली हमने सब्जी निकाल दिये है और इसमें आज क्या-क्या है यह देखिए यह है राई के पत्ते और यह पिंडालू के पत्ते और यह है मार्चे के पत्ते फुल्विला के बाद है कि तीन चार परकार की हरी सब्जेओं के पत्ते निकालकर यह सब्जी बनती हो और लगा लो बंदा जा辉कि कितनी स्वादश्ट होती होगी और सबसे बड़ी बात है कि इस वारी सब्जी में प्याज टमाडर का तड़का नहीं लगता है सिर्फ जक्या या जीरे का तड़का दे दो उसी से स्वाद डबल हो जाता है और उसके बाद अगर दही हो तो भाई सोने पर स्वागा हो जाता है अलगी स्वाद आता है या घर का चावल उसका जो मांड होता है उसको निकाल के भी इस वारी सब्जी में खाते हैं और बहुत बड़ा स्वाद आता है वही ऐसी सब्जियों को पहले मेरी दादी बनाए करती थी जब दादी गहुं में रहती थी बच्वन में हम इने सब्जियों को खाते थे और हमेशा बोलते रहते हिए दादी वह वाली सब्जी बना को इस अब और अबल एक दो भारे भी वहां बचे हुए हैं तो माँ उसको लेने जारी अभी तरो खाना मना देंगे हैं ठीक माँ खाना खाना आ जाना है तो चलिए अनीता भी आ गई क्या हाल है यह जैसे ही आती है और हसना इस्टार करती है तो इसका मतलब है आज या तो इसको नीद आए क्लास में इसने मा का रही होगी क्या हुआ थाधा क्या था प्रोट इसको अज फोड़ा थे गोड़ार्म फिश्च वह इंशीयों है तो इसका अनिता बढ़ी मुस्किल से शाड़े छे बजे उड़ेगी और फिर पदक कैसे उठएगी कि मैंने कर भशू जाने का सोझने का मन क्यों निकर रूख में ने नहीं रहे बस दाउसके बासके इसकी चाल्ग में भाधी की पाणी मारो है ठीक रहा है तो जब अश्कुल में पढ़ता था ना सुबेब जिस दिन संडे होता था उस दिन नूटा झाल पूरा सौंगा लेकिन पर मैंने देखें कुछ लोग ऐसे जिनके नीन भी हराम हो रहे हैं जिम्मेदारियां जब बढ़ती है ना उसके वाल नीन हराम होना इस्टार्ट हो जाती है और अगर सोएंगे भी तो सबने में वह आएगा कि कल क्या होगा परसों क्या होगा यह सब चीजे चलते माइंड में तो चलिए जी दिन की दो बच विर खाना रखने की तयार हो गई है तो चलिए फाइनली खाना बनकर तयार हो गया है बागी अभी हरी सब्जी का मजा लेते हैं और सबसे बड़ी बाद बताओ हरी सब्जी जो है थोड़ा निकाली जाती है और थोड़ा से हरी सब्जी में ब चल चल खा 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 ठीक है बंड करो चल ठीक है चले ज़िए हमने तो खाना खा लया बाकि वागई reign ego पिरुले के मैंने सोचा गास के लए जा रहे कि म flatter आप पिरुले की अ गए है चलो बड़ confidently बढ़े बढ़े तो चलिए जी मा भी खाना खाने लग गई है और मैं थोड़ा खेट में जा रहा हूं माझी जा रहे हैं दो चार गवी बची विए तो आज माने का इनको निकाल देती हैं वह नहीं तो उसके बाद उस्तड़ जाएगी और अभी तो नारंगी पकी नी लेकिन दो तीन मेहने में पक जाएगी अभी सारी नारंगी हरी ओर के तो इनको मालटा भी बोलते हैं जब यह पक जाएगे तो उसके बाद यह यलो कलर के हो जाएगे सावन ने अपना रूप दिखा रखा है पूरा सावन जब भी आता है कुछ न कुछ तोड़ फोर ज़रू करके जाता है तो चले थोड़ा बहुत गोवियां बच रखी है तो इनको हटा देते हैं पूर आज बाकि ये जो पते हैं इनको मदली बिंदो खाएंगे तो माज इनको च्छान के इस वाले कटे में डाल दी है रखो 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 तो गोवियां सड़ तो रहे हैं लेकिन उपर से क्या सब्सक्राइब सारा निकाल देते हैं और इनके पते भी आप सड़ने लगे देखाएं धीरे-धीरे करके इनके सारे पते सड़ने लग दें तो इनको निकाल नहीं सही है क्योंकि सीजन भी आप खतम हो गया और गोवी पूरी सड़ने लगे अंदर से अधिक देखे जी इतने चोड़े पते और इतने चोड़े फूल उसके अंदर अधिक अधिक इतना सारा कवाड़ा हुआ और अब हमने कुछ इसमें डाल दी है गोवी और कुछ यह कटा भड़ जा हमने यहां तो इनको मैं घर ले जाता हूं और कुछ कवाड़ा यह रखा यहां पर तो इतनी गोवी निवी जितना कवाड़ा हो रहा है इस वार सारी गोवी स्वाले कटे में भड़ देते हैं और इस कटे को मैं घर पहुंचा देता हूं अ तो लगा हुआ इतनी तनी भी गोवी यह काम कही नहीं भाई आज चाहिए तक अजय को आज तक तीव है तो में इसका जो बजन हो रहे हैं वर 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 बीच से 25 किलो है लेकिन इसको मार्गेट में ने देंगी इसमार जितने विडिवे सबको देंगी जार पिछे बार भी आफे लेकिन इस बार भी देंगी स्कॉब तो चली जी फाइनरी अंदर लाध्या कटा और बहुत ज्यादा गर्म होड़ी भाई सावन के बाद पसीना का सावन आने वारा भायाँ टुफ